ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामने गौरतुसे नमः। जय श्री कृष्णा चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna. आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है आज के श्रीमद् भगवद गीता के चर्चा में। तो हम लोग चर्चा कर रहे हैं श्रीमद् भगवद गीता यथारूप, इसका चौथा अध्याय और श्लोक संख्या बत्तीस तक चर्चा किए थे। एवं बहुविधा यज्ञ वितता ब्रह्मणो मुखे कर्मजान विद्धितान सर्वान एवं ज्ञात्वा विमोक्षसे। इस प्रकार से बहुविधा यज्ञ, बहुत अलग अलग प्रकार के जो यज्ञ हैं वो कर्मजान विद्धितान सर्वान, आप अलग अलग प्रकार के कर्म के अनुसार प्रकट हुए हैं और कर्म जो है गुणों के अनुसार निर्धारित होते हैं। यानी तीन गुणों के आधार पे और उसके अलग अलग परमुटेशन कॉम्बिनेशन के आधार पे जो व्यक्ति जिस गुण पे स्थित होता है उसके लिए ऐसे यज्ञ सूटेबल सेक्रीफाइस बताए गए हैं। तो अगर ब्राह्मणों मुख्य यानी शास्त्र विधि से वो पालन करता है तो मुक्ति के मार्ग को प्राप्त करता है, because that is the ultimate aim ये सारे धर्म या यज्ञ करने का है, तो लिबरेशन के पॉइंट तक लेके जाना। This is confirm by the Lord here with from his own mouth. अब आगे भगवान बता रहे हैं, श्रेयान द्रव्यमयाद्यज्ञा ज्ञानयज्ञ परन्तपा सर्वं कर्माखिलं पार्थ ज्ञाने परिसमाप्यते। O chastiser of the enemy, the sacrifice performed in knowledge is better than the mere sacrifice of material possessions. After all, O son of Pritha, all sacrifices of work culminate in transcendental knowledge.
तो पिछले श्लोक में भी भगवान इस चीज को ऑलरेडी बोल चुके हैं। एवं बहुविधा यज्ञ वितता ब्राह्मणों मुखे। ब्राह्मणों मुखे मतलब शास्त्र विधि के अनुसार या शास्त्रों के अनुसार, इन शास्त्रों में जो विधि दी है उसका ज्ञान को रखते हुए जब कोई ये कार्य करता है तो <clears throat> हाँ, उसी उसी को श्रेष्ठ यज्ञ कहा जाता है। तो श्रेयान द्रव्यमयाद यज्ञ, द्रव्यमयाद, द्रव्य मतलब वस्तु, तो वस्तुओं का इस्तेमाल करना, सेक्रीफाइस करना, उससे जो यज्ञ किया जाता है उससे श्रेष्ठ है ज्ञान यज्ञ। ज्ञान यज्ञ मतलब कि शास्त्र के अनुसार, शास्त्र विधि को जानते हुए जब कोई धर्म का कार्य करता है, यज्ञ करता है, दान देता है, तो वो श्रेष्ठ है आ, उसके कि केवल बिना शास्त्र विधि के अनुसार ऐसे ही आउट ऑफ सम सेंटिमेंट कोई कुछ अपने आ, वस्तुओं का जो है सेक्रीफाइस करता है, तो उससे श्रेष्ठ क्या है? ज्ञान यज्ञ किया जाता है। तो द्रव्यमयात यज्ञ से श्रेष्ठ माना कई बार, क्योंकि कई लोग होते हैं जो लोग कुछ सेक्रीफाइस करना चाहते हैं, यानी अपने, उनके पास धन संपत्ति होती है, रिसोर्सेज होते हैं, कुछ भी होता है, तो वो लोग उसका इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन शास्त्र का ज्ञान न होने के कारण वो उसको भौतिक चीजों के लिए कर देते हैं। तो वो भी हालांकि लाभकारी है, लेकिन वो श्रेष्ठ नहीं है। उससे श्रेष्ठ ये है कि शास्त्र के ज्ञान प्राप्त करके सही जगह पे उसको इस्तेमाल किया जाए, सही जगह पे सही तरीके से सेक्रीफाइस किया जाए, ताकि आध्यात्मिक जीवन में प्रगति कर सकें। और उसका रिजल्ट क्या होता है? सर्वम कर्माखिलम पार्थ, सर्व सर्वम कर्म अखिलम पार्थ ज्ञाने परिसमाप्यते। एट the end ज्ञान, ट्रांसेंडेंटल नॉलेज, दिव्य ज्ञान प्राप्त करना ही एकमात्र अंतिम लक्ष्य है। दिव्य ज्ञान प्राप्त होने के, या पिछले श्लोक में जो भगवान ऑलरेडी बोले कि एवं ज्ञात्वा विमोक्ष से, दिव्य ज्ञान मिलता है तब वो मुक्ति के मार्ग में अग्रसर हो जाता है। तो मुक्ति को प्राप्त करना या दिव्य ज्ञान को प्राप्त करना ही ये लक्ष्य है। तो इसलिए इस लक्ष्य तक कौन पहुंच सकता है? जब ज्ञान यज्ञ करता है, कोई ज्ञान के साथ करता है। ज्ञान होता है तब व्यक्ति को पता चलता है कि मैं जो सेक्रीफाइस कर रहा हूँ, अपना धन संपत्ति, अपना रिसोर्सेज, अपना समय, अपना अपने शरीर को लगाना है कहीं पे, लोग सेवा, तो सेवा की भावना को कोई त्याग नहीं सकता है। इस संसार में हर कोई कुछ ना कुछ करना चाहता है, वॉलेंटियर एक्टिविटी है ना, समाज सेवा, सोशल वेलफेयर एक्टिविटी, हर कोई इन्वॉल्व होना चाहता है। हाँ, लेकिन और कई लोग करते भी हैं अलग अलग तरीके से, अलग अलग जगह है, लेकिन भौतिक चीज के लिए कर देते हैं। हाँ, कुछ ना कुछ ये दान करने की प्रवृत्ति इतनी ज्यादा है कि व्यक्ति के पास अगर कुछ दान करने के लिए नहीं है तो अपना ब्लड ही डोनेट करते हैं, ब्लड भी डोनेट करते हैं।
है ना, खून दान करते हैं लोग, कुछ लोग समय दान करते हैं। जो कॉलेज के यूथ वॉलेंटियर्स होते हैं उनके पास अभी पैसा वैसा तो है नहीं, तो वो लोग वॉलेंटियरली वो सेक्रीफाइस करते हैं, वो भी कुछ कार्य करके। तो वो लोग जो एनजीओ वगैरह होते हैं या सोशल वेलफेयर करने वाले लोग होते हैं, तो कॉलेज के यूथ को इस प्रकार से वॉलेंटियर एक्टिविटीज करवाते हैं। तो वो लोग अपना समय जो है सेक्रीफाइस करते हैं आ, कुछ करने के लिए, समाज के लिए, कुछ लोगों को करने के लिए। तो ये प्रवृत्ति है, यज्ञ करने की प्रवृत्ति हर किसी के पास होती है। अब जिसके पास जो वस्तु होती है वो उसी चीज को सेक्रीफाइस करता है, उसी तरीके से यज्ञ करता है। किसी के पास धन है, संपत्ति है, समय नहीं है, तो धन संपत्ति का सेक्रीफाइस करता है, लगाता है लोक कल्याण के लिए। किसी के पास समय होता है तो अपना समय देता है। हाँ, लेकिन महत्वपूर्ण बात यहाँ पे हम ये बोल रहे हैं कि कई लोग जो करते हैं ये चीजें, प्रवृत्ति तो होती है, लेकिन उनके पास ज्ञान नहीं होता है, वो ज्ञान के साथ नहीं करते हैं, शास्त्र की विधि के अनुसार नहीं करते हैं, उनको पता नहीं होता एग्जैक्टली कहाँ पे हमको समय लगाना चाहिए, कहाँ पे हमको धन संपत्ति का सेक्रीफाइस करना चाहिए, ताकि उसका परिणाम, उसका जो फल है, हमको वास्तविक फल ये मिल सके कि हम दिव्य ज्ञान को प्राप्त करके मुक्ति के मार्ग में चले जाएं। तो बिना शास्त्र के ज्ञान को रखे, यानी बिना उचित जगह जब हम नहीं करते, भौतिक चीजों के लिए जब हम सेक्रीफाइस करते हैं अपना धन संपत्ति या समय हम देते हैं, लगाते हैं भौतिक लाभ, भौतिक लोगों को भौतिक लाभ देने के लिए, तो उससे हमको पुण्य मिलता है और उस पुण्य से हम इस भौतिक संसार में ही और ऐश्वर्य को प्राप्त कर सकते हैं। बस यही फल होता है, लेकिन ये अल्टीमेट फल नहीं है, तो टेम्परेरी है, वापस ये फिर चला जाएगा। क्षीणे पुण्य मर्त्य लोकम विशंति, भगवान गीता में भी बोले। लेकिन जो ज्ञान यज्ञ जो है श्रेयान बता रहे भगवान, ज्ञान यज्ञ श्रेयस्कर होता है, ये ज्ञान के साथ जो यज्ञ करता है, ये जान के कि कहाँ पे तस्मात् देयम न च देयम, ये एक और ये श्लोक है, तस्मात् देयम, तस्मात् देयम, इसमें कि where where one should give his resources, कहाँ पे देना चाहिए। हरिभक्ति विलास का आ गया इसमें तो। तदनम शुद्धानाम इति विष्णु नैवेद्याम मिश्रितम तस्मात् देयम द्विजात्मानाम, द्विजात्मनाम, द्विजात्मनाम मतलब ब्राह्मणों को, वैष्णवों को प्रदान करना चाहिए, because they know exactly how to use everything. तो ये इंजंक्शन है, वैदिक इंजंक्शन है कि आप कुछ भी देना चाहते हैं, सेक्रीफाइस करने की प्रवृत्ति हर किसी के पास है। किसी के पास समय है तो समय देता है, तो समय वैष्णव को दीजिए तो आपको कृष्ण की सेवा में लगाएंगे। धन संपत्ति है तो धन संपत्ति आप वैष्णव को देंगे तो कृष्ण की सेवा में, प्रचार के कार्य में लगाएंगे। तो वो हाईएस्ट जो है वेलफेयर होता है। उससे उससे क्या प्राप्त होगा, वो ज्ञान यज्ञ कहलाता है, और उससे ज्ञान परिसमाप्यते, ट्रांसेंडेंटल नॉलेज प्राप्त हो सकता है, जिसके बल पे वो ज्ञात्वम एवं ज्ञात्वम इस प्रकार के दिव्य ज्ञान को प्राप्त करके विमोक्ष से, इस भौतिक संसार से मुक्ति का रास्ता खुल जाता है। तो कुल मिला के भगवान ये पॉइंट यहाँ पे बोल रहे हैं कि यज्ञ की अलग अलग विधियां हैं हैं लेकिन सारे प्रकार के यज्ञों में उस यज्ञ को श्रेष्ठ माना जाता है जो ज्ञान के साथ किया जाता है। हाँ, sacrifice performed in knowledge is better than the mere sacrifice of material possessions, because after all जब ज्ञान के साथ यानी उचित जगह पे सेक्रीफाइस किया जाता है, यज्ञ किया जाता है, तो उससे that culminates in transcendental knowledge, वो दिव्य ज्ञान प्रदान करता है। वो दिव्य ज्ञान क्या है? That one understand that I am a spiritual spark, I am spirit soul, और I am part and parcel of the supreme lord. ये जो भगवान के साथ जो संबंध ज्ञान है वो प्राप्त कर लेता है व्यक्ति। The purpose of all sacrifices is to arrive at the status of complete knowledge. That is the purpose. Then to gain release from material miseries and ultimately to engage in loving transcendental service to the Supreme Lord, Krishna consciousness. ये सारे जितने भी यज्ञ है इसका अंतिम उद्देश्य यही है, क्या? कि पूर्ण ज्ञान प्राप्त करके भौतिक जगत से के बंधन से मुक्त हो जाना। भौतिक जगत के बंधन से मुक्त होने का अर्थ क्या है? कि यहाँ के कार्य वस्तु से आ, विरक्त हो जाना, भौतिक कार्य भौतिक वस्तुओं से विरक्त हो जाना, मतलब वासना को त्याग देना। भले ही भौतिक जगत में रहता है कोई व्यक्ति, जैसे वैष्णव, शुद्ध वैष्णव होते हैं, भौतिक जगत में रहते हैं लेकिन फिर भी भौतिक बंधन से मुक्त हैं। तो that is the meaning of to gain release from material miseries. और फिर अल्टीमेटली भगवान की प्रेममय सेवा में अपने आप को अर्पण करना। Nonetheless, there is a mystery about all these different activities of sacrifice. And one should know this mystery. Sacrifices sometimes take different forms according to the particular faith of the performer. When one's faith reaches the stage of transcendental knowledge, the performer of sacrifices should be considered more advanced than those who simply sacrifice material possessions without such knowledge. For without attainment of knowledge, sacrifices remain on the material platform and bestow, bestow no spiritual benefit. इसलिए ज्ञान के साथ, आध्यात्मिक ज्ञान के साथ जब कोई सेक्रीफाइस करता है, सेक्रीफाइस का मतलब क्या है? यज्ञ। सेक्रीफाइस का मतलब कि आपके पास जो भी वस्तु है, जो भी चीजें हैं, उसको आप इस्तेमाल कर रहे हैं, हाँ, इस, इसको आप यूज कर रहे हैं या उसको प्रदान कर रहे हैं भगवान की सेवा में, या भौतिक रूप से भी लोग करते हैं तो उसको भी सेक्रीफाइस में काउंट किया जाता है, लेकिन वो भौतिक स्तर होता है।
तो लेकिन आध्यात्मिक जगत में भी, आध्यात्मिक स्तर पे भी अगर कोई कुछ सेक्रीफाइस करता है, या सरल भाषा में बोले सेवा बोल सकते हैं कि अगर कुछ सेवा करता है तो अगर वो ज्ञान के साथ नहीं करता है तो उसको एक पुण्य मिल जाता है, बस पुण्य प्राप्त होता है, लेकिन स्पिरिचुअल बेनिफिट उसको नहीं मिल पाता है। लेकिन अगर ज्ञान के साथ करता है, इस अंडरस्टैंडिंग के साथ करता है कि कृष्ण परम भगवान है, हम उनके दास हैं, ये हमारा ड्यूटी है, हाँ, तो वो पूरा आध्यात्मिक लाभ प्राप्त कर पाता है। जैसे कुछ लोग होते हैं वो दान देते हैं, मंदिरों में भी दान देते हैं, तो वो इस भाव से देते हैं कि ये हम जो है पालन पोषण कर रहे हैं, हम दान देते हैं इसलिए मंदिर वाले चलते हैं या मंदिर बनता है, ये सब होता है। और फिर इसलिए वो अपना नाम भी चाहते हैं कि नाम हो कि हाँ फलाना फलाना व्यक्ति ने इतना सारा दान दिया। So that is also of course good, वो भी अच्छा है, उनको बेनिफिट तो देगा ही, लेकिन जो वास्तविक आध्यात्मिक लाभ है वो नहीं मिल पाता है। लेकिन एक भक्त जो होता है जब वो दान करता है तो बहुत अंतर होता है, जमीन आसमान का अंतर होता है। एक भौतिकवादी व्यक्ति जब दान करता है भगवान के सेवा कार्य में, और एक भक्त जब दान करता है तो उसमें बहुत अंतर होता है, क्योंकि भक्त इस भावना से दान करता है कि कृष्ण हमारे हैं और कृष्ण की सेवा के लिए है ये, कृष्ण के प्रचार के लिए है। तो वो एक अपनापन रहता है, एक आध्यात्म, ये आध्यात्मिक ज्ञान रहता है, ये ट्रांसेंडेंटल नॉलेज उसके हृदय में रहता है। तो इससे उसके प्रकार, उसके द्वारा जिस प्रकार का दान दिया जाता है, और वो दान कैसा भी हो सकता है, तन मन धन समय का हो दान हो सकता है। हाँ, क्योंकि हर कोई बेस्ट दान वैसे क्या है, मन का दान करना, अपने मन को लगा देना, मन मना भव मद भक्तो, दैट इज द बेस्ट. मन लगाता है तो निश्चित रूप से समय भी लगाएगा, और फिर तन भी लगता है, शरीर भी लगता है सेवा में, है ना। लेकिन कोई मन नहीं लगा सकता क्योंकि मन इधर उधर फंसा हुआ है, तो बोलते हैं चलो ठीक है, कम से कम शरीर तो लगाओ, आओ तो सही, सेवा तो, सेवा में तो लगो। प्रभु जी क्या करें, सेवा तो करते हैं लेकिन मन बहुत भटकता रहता है। नहीं ठीक है, चलिए आप सेवा में लगिए, धीरे धीरे मन भी आएगा, तो सेकंड लेवल का होता है। कोई बोलता है कि नहीं मेरे पास इतना समय नहीं है कि मैं आ सकूं, अपना तन लगा सकूं, अपना मन लगा सकूं, हम तो अलग जगह ही इंगेज हैं। तो ठीक है, थर्ड स्टेज में फिर बोलते हैं चलो ठीक है, धन लगा दो, कम से कम कुछ तो करो। तो धन से सेवा करना वो आ, जो है थर्ड थर्ड कैटेगरी बोला गया है। बट ऑफ कोर्स ये एक स्टेप बाय स्टेप होता है, क्योंकि समाज में ज़्यादातर लोगों को जो मन है वो फंसा हुआ कहाँ पे, धन में फंसा हुआ है। तो जब कोई धन को कृष्ण की सेवा के लिए इस्तेमाल करते हैं ना, तो उसके माध्यम से धन के पीछे पीछे मन भी चला ही जाता है, मन भी जाता है, वो एक आसक्ति है ना, तो इसलिए बनता है। तो फिर धीरे धीरे ऐसे व्यक्ति धन से ऊपर उठ करके फिर अपने तन को भी लगाते हैं, फिर वो खुद भी आकर सेवा करना चाहते हैं, मेरे लिए कुछ सेवा है क्या, हाँ है ना, सेवा करिए। फिर जब तन लगाते हैं तो फिर धीरे धीरे मन भी वहां पे लगने लग जाता है, और जब मन लग जाता है तो that is the first class of sacrifice, सबसे बड़ा दान है मन को भगवान के सेवा में लगा देना। क्योंकि मन जब लगता है तो फिर तन और धन जो भी उसके पास है सब कुछ लगा ही देता है। जैसे भक्ति विनोद ठाकुर बोले, मानस गेह देह जो किछु मोरे अर्पिला तुआ पदे नंद किशोर। हे नंद किशोर, मेरे पास मानस देह गेह, मानस मतलब मन, देह मतलब शरीर, गेह मतलब घर, संपत्ति, परिवार वाले सब जो है अर्पिला तुआ पदे नंद किशोर, आपके चरण कमल के सेवा के लिए मैं अर्पण करता हूँ। So that is actually the best kind of sacrifice, सबसे जो है उत्तम यज्ञ है यही, जिसमें पूर्ण रूप से ज्ञान में स्थित होकर के भक्त जो है नंद किशोर तुआ पदे अर्पिलो, हाँ आपके पद के लिए, हाँ ये सब कुछ, ये कुछ भी मेरा नहीं है, ना मेरा ये शरीर मेरा है, ना मन मेरा है, ना ये धन संपत्ति, ना ये घर, ना मेरे परिवार वाले भी मेरे नहीं है, सब आपके हैं, तो इसलिए सब आपकी सेवा में लगना चाहिए। हाँ, तो इस ज्ञान में स्थित होकर के जो नियोजित करता है हर चीज, तो that is best sacrifice, और वो पूर्ण रूप से आध्यात्मिक लाभ को प्रदान करता है। लेकिन आ, शुरू की अवस्था में हर कोई इस, इस स्तर पे नहीं हो सकता है, हम एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हैं, इसलिए अलग अलग प्रकार के यज्ञ भगवान दे रहे हैं ताकि ग्रेजुअली धीरे धीरे व्यक्ति ऊपर उठ सके। हाँ, बिगिनिंग विथ जो अपने रिसोर्सेज लगाए पहले, तो उससे लगा करके भी वो आगे बढ़ता है। Real knowledge culminates in Krishna consciousness, the highest stage of transcendental knowledge. जो सर्वश्रेष्ठ दिव्य ज्ञान के जो सर्वश्रेष्ठ अवस्था है वो क्या है? वो है कृष्ण कॉन्शियसनेस, कृष्ण भावनामृत। कृष्ण भावना में रह करके जो किया गया कार्य है, सेवा है या यज्ञ है, उसको दिव्य ज्ञान की वो सर्वोत्तम अवस्था कहलाती है, जो मैंने भी बताया भक्तिविनोद ठाकुर का एग्जाम्पल, मानस देह गेहो जो किछु मोरे अर्पुला अर्पिलो तुआ पदे Nand Kishore. That is the highest platform of transcendental knowledge. Divya ज्ञान की चरम अवस्था है ये, हाँ, और ये सर्वश्रेष्ठ यज्ञ होता है, और इस यज्ञ में जब कोई करता है तो वो पूर्ण आध्यात्मिक लाभ को प्राप्त करता है। और पूर्ण आध्यात्मिक लाभ क्या होता है? नंद किशोर के चरण कमलों में जो है शुद्ध प्रेम या भक्ति को प्राप्त कर लेना। That is the highest benefit, spiritual benefit. हाँ, तो जो जिस स्तर में यज्ञ करता है उसको उस स्तर का लाभ मिलता है। जो आध्यात्मिक ज्ञान से विहीन होकर के केवल भौतिक स्तर पे ही यज्ञ करता है तो उसको केवल भौतिक लाभ मिलता है। और जो जितनी मात्रा में आध्यात्मिक ज्ञान को प्राप्त करके और आगे आध्यात्मिक तरीके से करता है सेक्रीफाइस, तो उसको उस हिसाब से बेनिफिट मिलता है। और हाईएस्ट जो नॉलेज है, हाईएस्ट स्पिरिचुअल नॉलेज, हाँ, जो सर्वश्रेष्ठ दिव्य ज्ञान है वो ये है कि कृष्ण परम भगवान है, हम उनके नित्य दास हैं, और इसलिए कृष्ण चेतना में रहते हुए करना वो सर्वश्रेष्ठ प्रकार का यज्ञ होता है, और उससे सर्वश्रेष्ठ प्रकार का बेनिफिट, लाभ मिलता है, और वो है श्री कृष्ण के चरण कमलों में दिव्य प्रेमा भक्ति को प्राप्त करना।
Without the elevation of knowledge sacrifices are simply material activities. ये हमने ऑलरेडी चर्चा किया कि बिना ज्ञान के जो भी अगर कोई यज्ञ, सेक्रीफाइस, दान ये सब करता है तो वो केवल एक भौतिक कार्य होता है, कर्म कहलाता है और उससे पुण्य मिलता है ऑफकोर्स, तो उससे भौतिक लाभ उसको मिलता है। When, however, they are elevated to the level of transcendental knowledge, all such activities enter in onto the spiritual platform. तो इसका मतलब भौतिक से आध्यात्मिक बनाने के लिए आपको कार्य को चेंज नहीं करना है, परिस्थिति चेंज नहीं करना है। It's a matter of Chetna, consciousness. केवल ज्ञान को प्राप्त करके करने मात्र से वही कार्य जो है दिव्य हो जाता है। जैसे मैंने उदाहरण दिया कि एक, एक व्यक्ति है जो भक्त नहीं है, वो बस चैरिटेबली ही is disposed है, वो दान देने की उसकी प्रवृत्ति है, तो वो भी कभी आकर के मंदिर में किसी वैष्णव को जो है दान दे देता है आप सेवा के लिए। हाँ, एक वो हो गया। और दूसरा एक भक्त होता है जो ज्ञान में स्थित है, वो दान देता है। तो ये दोनों में डिफरेंस हो जाता है। कार्य वही है, दोनों हो सकता है सेम अमाउंट दान करें, कार्य भी सेम है भौतिक रूप से या मतलब बाहरी रूप से, लेकिन दोनों का फल अलग अलग हो जाता है, क्योंकि एक ज्ञान में रह करके कर रहा है, एक बिना ज्ञान के कर रहा है। दोनों को लाभ मिलेगा, लेकिन लाभ एक को भौतिक एक को आध्यात्मिक मिल जाता है। Depending on differences in consciousness, sacrificial activities are sometimes called karma kanda, fruitive activities, and sometimes jnana kanda, knowledge in the pursuit of truth. It is better when the end is knowledge. तो इसीलिए अलग-अलग प्रकार के चेतना में अंतर के अनुसार ही यज्ञों को कर्मकांड बोलते हैं या ज्ञान कांड बोलते हैं। यही ज्ञान कांड जो वास्तव में अगर जब चरम अवस्था में पहुंचता है तो इसी को भक्ति बोलते हैं। ये भक्ति की अवस्था होती है, शुद्ध भक्ति की अवस्था होती है, जिसको कृष्णा कॉन्शियसनेस बोला जाता है। तो कर्मकांड मतलब भौतिक लाभ प्राप्त करना। ओके, तो इस श्लोक में भगवान आ, ये वर्णन किए कि कैसे अलग-अलग प्रकार के जो यज्ञ बताए गए हैं, तो उन यज्ञों को अगर कोई व्यक्ति ज्ञान के साथ करता है, और ज्ञान के साथ करना मतलब शास्त्रों को अच्छे से सुने, समझे, जाने और उसके अनुसार उस भावना में करता है, तब उसका एंड रिजल्ट क्या होता है कि वो दिव्य ज्ञान को प्राप्त करता है। दिव्य ज्ञान की चरम अवस्था है, वो पूर्ण रूप से कृष्ण कॉन्शियस हो जाता है, भगवान का भक्ति मार्ग में आगे बढ़ता है। अब इसके बाद जो है one of the most famous verse आ रहा है, थर्टी फोर नंबर श्लोक, कल हम लोग चर्चा करेंगे। तो भगवान अभी तक तो यहाँ पे बताए कि ज्ञान यज्ञ श्रेयान, ज्ञान यज्ञ श्रेय होता है, तो ज्ञान में रह करके यज्ञ करो। हाँ अर्जुन, तुमको युद्ध तो करना ही पड़ेगा। अर्जुन के लिए यज्ञ क्या है? युद्ध करना है। धर्म युद्ध करना अर्जुन के लिए यज्ञ है, है ना। हर किसी के लिए अलग अलग प्रकार का यज्ञ हो सकता है। तो अर्जुन को बोले भगवान ज्ञान में रह के करो, तो अब अर्जुन को प्रश्न उठेगा तो ये ज्ञान यज्ञ ज्ञान में रहकर करने के लिए ज्ञान मिलेगा कहाँ से? तब भगवान अब मोस्ट फेमस श्लोक बोलेंगे, ये ज्ञान मिलने के लिए आपको तत्वदर्शी गुरु के पास जाके लेना पड़ेगा। क्यों आप नहीं देंगे? आप दीजिए ना।
नहीं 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 नहीं, मैंने आपको रास्ता दिखा दिया। <laughs> तो कृष्ण जो है भगवद गीता में ये दिव्य ज्ञान, इस, इस अध्याय का क्या नाम है? दिव्य ज्ञान है। लेकिन इंटरेस्टिंगली इसमें दिव्य ज्ञान है, बट इसके दिव्य ज्ञान को कोई समझ नहीं सकता है, ये कोडेड फॉर्म में। हाँ, भगवान इसमें दिव्य ज्ञान के लक्षण बता रहे हैं, दिव्य ज्ञान क्यों जरूरी है ये बता रहे हैं, दिव्य ज्ञान को प्राप्त करने के बाद जब कोई कार्य करता है, सेवा करता है, यज्ञ करता है, तो उसका क्या लाभ मिलेगा ये बताएँ, अलग अलग प्रकार के यज्ञ बताएँ। लेकिन इस दिव्य ज्ञान को प्राप्त कैसे करना है भगवान खुद नहीं दे रहे हैं, भगवान इमीडिएटली डायरेक्ट कर दे रहे हैं, जाओ मेरा तत्वदर्शी बोनाफाइड स्पिरिचुअल मास्टर वो प्रदान करेगा, वो सिखाएगा कैसे करना है। वो कल हम लोग इसके ऊपर चर्चा करेंगे, और किस भाव में कैसे तुम उस ज्ञान को प्राप्त कर सकते हो वो भी एक भगवान बताएंगे। और उसके बाद फिर ये एक बार प्राप्त कर लिए तब न पुनर्मोहम, उसके बाद तुमको कब तुम कभी मोह में नहीं फंसोगे, मुझे फिर बार बार आके गीता नहीं सुनाना पड़ेगा। हाँ, इसलिए आ, इस तरह से भगवान बोले। और फिर आगे बताएंगे कि इस प्रकार से जब कोई प्रमाणिक गुरु का आश्रय प्राप्त करके उनसे दिव्य ज्ञान में स्थित होकर के कार्य करने लग जाता है तो कितना भी पापी हो, कैसी भी स्थिति में क्यों ना हो, संतरिष्यसि, वो बड़ी आसानी से भौतिक जगत को क्रॉस कर जाता है। फिर कुछ एनोलॉजी देते हैं कि जैसे fire turns firewood to ashes, अग्नि जो है ध्वंस कर देती है, राख बना देती है, उसी प्रकार से इस प्रकार का जो दिव्य ज्ञान होता है प्रमाणिक गुरु से प्राप्त हुआ कृष्ण कॉन्शियसनेस, वो उस प्रकार से व्यक्ति को हेल्प करता है। ठीक है, हम लोग आने वाले क्लासेस में और चर्चा करेंगे इसके बारे में डिटेल में। Thank you very much. Hare Krishna. किसी भक्त का कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हाँ पूछे।
चैट बॉक्स में डाल दिया।
चैट बॉक्स में किया जा सकता है, जितना हम कोशिश करते हैं मन और तेजी से भागता है, होने पर भी हम पीछे रह जाते हैं। अच्छा, मन को तो मन को नियंत्रित करने का वैसे तो बेस्ट मेथड है भगवान के नाम का निरंतर जप करना, हरे कृष्ण महामंत्र, आ, क्योंकि इसके माध्यम से मन जो है खींचा चलाता है। हाँ, जब भी मन इधर बहुत ऐसे भटकता है, फोकस नहीं कर रहा है, तो उसमें जोर से भगवान के नाम का जप करने से मन आता है। हाँ, लेकिन कई बार आ, क्योंकि अभी निरंतर हम 24 घंटे नाम जप नहीं कर सकते हैं, इसलिए फिर आ, जैसे तन को भी लगाना चाहिए। तो जब हम सेवा में लगते हैं, स्पेशली सेवा में सर्व सर्वश्रेष्ठ प्रकार की सेवा होती है भगवान के प्रचार की सेवा, क्योंकि उस प्रचार की सेवा में मन तन बहुत अच्छे से लग जाता है और मन भी लग जाता है। तो इस तरह से मन शुद्धिकरण होता है, फिर धीरे धीरे मन लगने भी लग जाता है। तो अभी बहुत महत्वपूर्ण सेवा चालू होने वाली है कुछ ही दिनों में, कुछ ही हफ्तों में बोल सकते हैं, मैराथन का मंथ होता है। ये बहुत अद्भुत सेवा है एक्चुअली। इसमें थोड़ा सा तपस्या रहता है, संघर्ष वाला सेवा रहता है ये। लेकिन जो भी भक्त, ये रिकॉर्ड है, जो भी भक्त ये मैराथन का सेवा सिंसियरली किए हैं तो वो बहुत फास्ट प्रगति किए हैं भक्ति में। हाँ, हमने खुद अपने जीवन प्रैक्टिकली इसको अनुभूति किया है कि हम लोग हम लोग स्पेशली जब कॉलेज लाइफ से हम लोग काफ़ी मैराथन के सेवा में एक एक डेढ़ डेढ़ महीने बहुत डिस्ट्रीब्यूशन करते थे प्रैक्टिकली। एक समय तो ऐसा था हम लोग सुबह सुबह निकल जाते थे, दस दस बारह बारह घंटे। हमारा हमारा बहुत बड़ा सौभाग्य था कि कॉलेज के टाइम पे, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज एनआईटी जयपुर से थे तो बीटेक, तो हमारा प्रैक्टिकली साल भर में तीन से चार महीना, तीन साढ़े तीन चार महीना छुट्टी रहता था। तो दिसंबर महीना पूरा हमको छुट्टी मिल जाता था। <laughs> हम लोग घर नहीं जाते थे, पूरा दिसंबर महीना मैराथन करते थे, बुक बुक डिस्ट्रीब्यूशन करते थे, स्कूल्स में, कोचिंग क्लासेस में, कॉलेजेस में जा करके पूरा समय लगाते थे और बच्चों को डिस्ट्रीब्यूशन करते थे। एक एक महीने में पंद्रह से बीस बीस हजार भगवत गीता डिस्ट्रीब्यूट हम लोग कर पाते थे, आठ दस स्टूडेंट्स लोग मिल करके। हाँ, second third year fourth year के स्टूडेंट मिल करके आठ दस का हमारा ग्रुप था। सेंटर में हम लोग रहते थे और करते थे। तो इससे हमने खुद देखा, ये अनुभव किया है कि ऐसे पाँच छः साल करने से आ, इतना डिस्ट्रीब्यूशन, और फिर प्रीचिंग भी करते थे कॉलेजेस में जा करके, लेकिन मैराथन के टाइम पे बहुत अच्छे से शरीर और मन पूरा बुद्धि लग जाता था। और उसी के फलस्वरूप आज मैं सोच पा रहा हूँ कि सिक्सटी फोर राउंड्स कर पाना इतना आसान नहीं है, लेकिन हो रहा है तो मतलब वो कृपा है भगवान की। हमारे एक मंदिर में एक बहुत वरिष्ठ भक्त हैं जो डेली एक सौ आठ माला जप करते हैं। और तो हमारे गुरु महाराज बताया करते हैं कि उनका नाम हिज ग्रेस अनुत्तम प्रभु है। तो महाराज बोलते हैं क्योंकि अनुत्तम प्रभु अपने युवा अवस्था में संकीर्तन बस में ट्रैवल करके ऑल ओवर इंडिया में वो जाते थे और बहुत बुक डिस्ट्रीब्यूशन किए हैं, प्रचार कार्य किए हैं, इसलिए अब वो मंदिर में रह करके एक सौ आठ माला डेली जप करते हैं। तो इसलिए मन जो है भगवान पे लग जाता है पूर्ण रूप से, जब हम आ, उस मन को, तन को और बुद्धि को भगवान की सेवा के लिए, प्रचार के लिए कहीं ना कहीं लगाते हैं, इंगेज करते हैं, तो उससे ये शुद्ध होता है और फिर मन जो है हम भगवान में भी लगा सकते हैं। तो हम लोग आप आपके आ, सेवा के लिए ये हम लोग ऐसा अपॉर्चुनिटी बना रहे हैं। बुक डिस्ट्रीब्यूशन तो वैसे बहुत सरल है, कोई भी वक्त कहाँ पे कहीं पे भी रहता है तो वो खुद से बुक्स लेकर के डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। लेकिन हम लोग कुछ ऑर्गेनाइज तरीके से भी प्लान कर रहे हैं, स्पेशली जो यूथ है, कॉलेज में है और जो थोड़ा स्कूल कॉलेज में जाके कर सकते हैं, तो हम लोग वैल्यू एजुकेशन कॉन्टेस्ट करते हैं। तो आपको पूरा फॉर्मेट सब कुछ बता देंगे, आप बस जाइए, अप्रोच करिए और डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट करिए, मैराथन का लाभ उठाइए। तो इस तरह से अपने शरीर को, तन को, इंद्रियों को, मन को, वाणी को, सबको कृष्ण की सेवा में लगाने से धीरे धीरे मन शुद्ध हो जाता है और फिर हम पूरी तरह से फोकस भी कर सकते हैं भगवान की सेवा के लिए। हम लोग इसके बारे में और आने वाले सेशन में चर्चा करेंगे, बताएंगे।
ओके, और कोई प्रश्न किसी को?
नहीं करना चाहे मैंने लिखा है।
क्या लिखा है आपने?
अ, मतलब मनुष्य की प्रवृत्ति पर लिखा है कि जैसे सारे लोग जो है वो भौतिक धन तो लगा देते हैं पर मन नहीं लगा पाते। तो जब धन लगता है तभी उनका मन लगता है और तभी समय दे पाते हैं।
हाँ हाँ, सही बात है, इसलिए धन भी लगाना चाहिए क्योंकि मन इमीडिएटली नहीं लगता है। इसलिए पहले धन, तन और फिर मन, ऐसे लगता है। तो तन मन, तन मन धन तीनों लगाना चाहिए। तो धन और तन भी लगाना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो अभी तन लगाने का समय आ रहा है, आप लगाएँगे ना आपका शरीर भगवान के मैराथन सेवा में?
मैं लगा चुका हूँ प्रभु जी, और भी कोशिश जारी रहेगी।
कहाँ लगाएँगे? लगा चुके हैं, मतलब फिनिश हो गया आप बिजनेस? अभी तो चालू करना है, अभी तो स्टार्ट है।
थोड़ा सा टायर्डनेस तो है, एग्जॉशन हो चुका है प्रभु जी, पूरा धूप में बारिश में रुक रुक कर।
अच्छा, इतना जल्दी ही थक गए, अभी तो चालू भी नहीं हुआ।
<laughs>
ठीक है, आपकी इच्छा।
तो प्रभु जी बिल्कुल अ, और ये भी बिल्कुल बिल्कुल।
चलेगा, आप बताइएगा, आप जितना सेवा दे सकेंगे हम आपको सेवा देंगे। बुक डिस्ट्रीब्यूशन का स्कूल्स में, स्कूल्स में जाके आप, आपको ज़्यादा भाग दौड़ नहीं करना है, स्कूल में जाके बच्चों को अनाउंसमेंट करना है।
हाँ, हाँ,
आप तो एक्सपर्ट हैं, आप बोलते भी अच्छा हैं। तो बच्चों को अनाउंसमेंट करके उनको गीता कॉन्टेस्ट के लिए प्रेरित करना है।
हाँ, हाँ, धन्यवाद। ओके।
ठीक है, अभी समय हो गया है, ये भी विराम करते हैं।
और प्रभु इम्पोर्टेंट टिप्पणी ये है कि मतलब भगवान ने सब कुछ दिया, उसी को भूल गए सारे, उन्हीं को भूल गए
कल परसों हम लोग और चर्चा करेंगे।
Hare Krishna.
मतलब।